नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का एक नए वीडियो में। आज मैं हूं खिद्दिरपुर के भूकैलाश मंदिर और मैं आप लोगों को यहां दिखाऊंगा एक राजबाड़ी और भूकैलाश मंदिर। ये भूकैलाश मंदिर के बारे में कहा जाता है कि ये लगभग ढाई सौ वर्ष पुराना मंदिर है और ये जो आप सामने दृश्य देख रहे हैं ये राजबाड़ी का भंसा अवशेष है जो मात्र अब अवशेष के ही रूप में रह गया है। खिद्दिरपुर बंदरगाह के किनारे स्थित भूकैलाश मंदिर जो कि शंकर जी के शिवलिंग का मंदिर है, इस मंदिर का निर्माण जय नारायण घोषाल ने कराई और इस राजबाड़ी का निर्माण उन्होंने ही कराया। तो आ, सामने जो ये दिख रहा है आपको, ये राजबाड़ी का कुछ अंश जो कि कुछ ही बचा हुआ है, आज के डेट में यह पूरा परित्यक्त है और कुछ लोग हैं जो यहाँ रहते हैं। ये भूकैलाश मंदिर, भूकैलाश मंदिर का ये मेन प्रवेश द्वार और इस मंदिर में प्रवेश के तीन मुख्य द्वार हैं। एक तो यहाँ आपको दिखाया, ये जो पिलर दिख रहे हैं ये पिलर एक्चुअल में राजबाड़ी के सामने है। यहाँ पर बग्गी ऊपर से छज्जा था जो अब नहीं है। यहाँ पर राजा महाराजा के बग्गी यानी कि जो घोड़ा गाड़ी होती थी वो आके रुकती थी और फिर राजबाड़ी में वे प्रवेश करते। ये सेकंड द्वार जो इस मंदिर का प्रवेश द्वार है। अभी शाम का वक्त है और मंदिर पूरे तरीके से खुला हुआ है। और एक और द्वार है जो सामने ये स्ट्रीट दिख रही है, उसमें आगे जाने से एक और द्वार आपको मिलेगा। तो मंदिर में मैं प्रवेश करूं उसके पहले मंदिर के जो नियम हैं और कितने बजे से कितने बजे खुलता है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं बोर्ड पर। इस चीज़ को मैं आप लोगों को और नज़दीक से दिखाऊं तो इसमें ढेर सारे इंस्ट्रक्शन हैं। यह एक पवित्र स्थान है, मंदिर की पवित्रता और सुंदरता को बनाए रखें और श्रद्धा, भक्ति और शांति भाव से मंदिर में प्रवेश करें। मंदिर प्रांगण में किसी भी स्थान पर कचरा, थूक या पान गुटखा थूकना ये सब सख्त मना है। स्वच्छता, सफाई। मंदिर प्रांगण किसी भी प्रकार का नशीला पदार्थ इस्तेमाल करना ये सब दंडनीय है। मंदिर प्रांगण में अंदर किसी भी स्थान पर खेल कूद शोरगुल करना मना है। जूता चप्पल बाहर निकाल कर प्रवेश करें। और ये सीसीटीवी कैमरा समय दिया हुआ है सात बजे दोपहर से बारह बजे तक और शाम चार बजे से रात्रि नौ बजे तक आप यहाँ आ सकते हैं और मंदिर में घूम सकते हैं। ये देखिए, ये पूर्व का मंदिर है इस पूर्व के मंदिर का नाम रक्तेश रक्त कमलेश्वर है और इसकी विशेषता यह है कि यहाँ पर लगभग आठ फीट के शिवलिंग है, आठ फीट के शिवलिंग है और ये एशिया का सबसे बड़ा शिवलिंग माना जाता है। मैं उसको भी दिखाऊंगा आप लोगों को। अगर वीडियो में आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लाइक करें और शेयर करें। ये न बीच में नंदी और ये पूर्व का मंदिर जिसे रक्त कमलेश्वर के नाम से जाना जाता है। ये पूरा मंदिर का प्रांगण आपको दिख रहा है। ये बहुत प्राचीन, लगभग ढाई सौ वर्ष पुराना ये मंदिर है और हम लोग अपने जो पुरखों की जो स्मृतियां हैं, पुरखों की जो धरोहर है, उसको धीरे धीरे भूलते जा रहे हैं। यहाँ पर भक्त लोग बैठ करके कीर्तन भजन करते हुए यहाँ इस तरीके से। ये जो पश्चिम का मंदिर है इसका नाम है कृष्ण चंदेश्वर मंदिर। इसी मंदिर के अंदर मैं आप लोगों को ले चलूँगा। शिव जी का सबसे विशाल शिवलिंग है, अर्थात ऐसा कहा जाता है कि एशिया में इस तरीके का इतना भव्य शिवलिंग अभी तक नहीं है, ऐसी मान्यता है। यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भक्त लोग कैसे बैठ करके भजन कीर्तन कर रहे हैं। मैं आप लोगों को दिखाऊं यहाँ, देखिए धीरे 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 किस तरीके से ये लोग भजन कीर्तन में यहाँ मग्न हैं। और मैं वीडियो बना रहा हूँ, थोड़ा सा इन लोगों को आश्चर्य लग रहा है कि इतने कॉमन प्लेस में कौन आके ऐसे वीडियो बनाता है। अभी बहुत सारे लोग इस मंदिर के से अज्ञात हैं, तो मैं सोचा क्यों ना इसको आ, सोशल मीडिया पर इस चीज़ को डाला जाए और ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसके बारे में जान सके, यहाँ पर घूम सके, आ सके। ये खूबसूरत सा तालाब, इस तालाब का नाम है गंगा। एक समय ऐसी भी मान्यता है या ऐसा किंवदंतियाँ हैं कि इस तालाब का कनेक्शन सीधे गंगा से था और उससे इसमें पानी आता था, यानी कि शिव मंदिर में जो पानी यूज किया जाता था वो डायरेक्ट गंगा का पानी होता था, लाने की ज़रूरत नहीं थी। और इस तालाब के चारों तरफ आप देख सकते हैं कि कंस्ट्रक्शन वर्क हुआ है, पूरी तरीके से कॉलोनी बनी हुई है।
ये जयनारायण घोष ने इस मंदिर की स्थापना सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में की और जयनारायण घोषाल का जन्म सत्रह सौ बावन ईस्वी में हुआ। वे एक समाज सुधारक थे और राजा राम मोहन के साथ वे जुड़े रहे। कहा जाता है कि फोर्ट विलियम वहाँ पर वे रहते थे, लेकिन बाद में उन्होंने खिद्दिरपुर में शिफ्ट अपने को किया और 180 बीघे ज़मीन खरीद करके और उन्होंने राजबाड़ी और ये भूकैलाश मंदिर का निर्माण कराया। लेकिन आज 180 बीघे तो नहीं है, बचा है मात्र तो ये दो टेम्पल, एक पौंड और राजबाड़ी, और राजबाड़ी का कुछ भंसा अवशेष बचा हुआ है और बाद बाकी सारे अतिक्रमण के शिकार हो गए। कोलकाता नगर निगम ने इस मंदिर का, इस मंदिर को हेरिटेज घोषित किया 1996 में, उन्नीस सौ छियानवे में। तब से कोलकाता नगर निगम इसकी देखरेख करते हैं। इसमें रंगाई पोताई जितना भी आप यहाँ पर डेकोरेशन देख रहे हैं या कंस्ट्रक्शन देख रहे हैं, ये सारी की सारी चीज़ें कोलकाता नगर निगम के द्वारा की गई है। बहुत पहले मैं एक बार यहाँ आया था, तब यहाँ पर इस तरीके की बाउंड्री नहीं थी। ये जो आपको बाउंड्री और गेट दिख रहे हैं ये सब नहीं था। ये सारी की सारी चीज़ें कोलकाता नगर निगम ने कराई। ये देख सकते हैं मंदिर का प्रांगण बहुत ही सुंदर, विशाल और श्रद्धालु लोगों से भरा हुआ। यहाँ पर जो लोग जानते हैं इस मंदिर के बारे में वे ज़रूर यहाँ आकर के भगवान के दर्शन करते हैं। <coughs> ये श्रद्धालु लोग यहाँ मंदिर, यानी ये पूर्व वाला जो मंदिर जिसको मैंने बोला रक्त कमलेश्वर का ये मंदिर, इसका शिवलिंग थोड़ा छोटा है। आप लोगों को मैं कृष्ण चंदेश्वर वाला भी शिवलिंग दिखाऊंगा जो वाकई में अद्वितीय है। धीरे धीरे मैं और जगह को कवर करूं। यहाँ पर श्रद्धालु लोग देख सकते हैं किस तरीके से फोटोग्राफी वीडियोग्राफी कर रहे हैं। मंदिर के बाहर का प्रांगण। यहाँ पर शाम के समय, चाहे वह सर्दी हो गर्मी हो, यहाँ पर आसपास के जो भी यहाँ के रहने वाले लोग हैं यहाँ पर आते हैं। चूँकि यहाँ पर खुला स्थान है, हवा चलती है, शहर के बीच में है और इस तरीके का प्लेस बहुत कम दिखाई पड़ता है।
तो यहाँ पर स्थानीय लोग आकर के और अपना समय बिताते हैं, बच्चे भी खेल कूद करते हैं। और यहाँ पर आ, मैं ले चलूँगा आप लोगों को इस तालाब के चारों तरफ। देखिए इस तरीके से पैदल चलने के लिए बहुत सुंदर रास्ता बना हुआ है। यहाँ पर मॉर्निंग वॉक भी लोग करते हैं और इसका देख रहे। और इस रास्ते में जगह जगह पर इस तरीके से छोटे छोटे मंदिर हैं। ये देखिए भगवान शिव और पार्वती की मूर्ति, मंदिर। आगे बढ़ा जाए, फूल पत्ती, किनारे किनारे फूलों का बॉर्डर, बहुत सुंदर ये मंदिर और तालाब। इस तालाब में चार घाट बने हुए हैं चारों दिशाओं में, यानी ये पूरब का घाट और जो सामने दिख रहा है वह दक्षिण। ये देखिए बच्चे यहाँ पर मस्ती करते हुए, ये देखिए एक बच्चे एक बच्चा यहाँ मछली पकड़ा हुआ है और उसे एक प्लास्टिक की कटोरी में रखा हुआ है। पहले तो बच्चे कैमरा देख के घबराए, फिर भागने लगे। फिर मैं बुलाया इन लोगों को कि क्या कर रहे हो, तो बच्चे बोले मछली पकड़ रहे हैं। और मछली क्या है, छोटी सी एक आ, मछली का बच्चा। ये देखिए <laughs> ये मस्ती करते हुए बच्चे। और यहाँ से मंदिर का भव्य नज़ारा ये दिख रहा है। मैं अभी पूरब की तरफ हूँ, पूरब वाले घाट में। मैं एक एक करके आप लोगों को दिखाऊंगा। ये पश्चिम का घाट, सॉरी ये उत्तर का घाट, नहीं दिशा गड़बड़, ये दक्षिण का घाट होगा, ये दक्षिण का घाट होगा, ये दक्षिण का। देखिए यहाँ से ये मंदिर दिखा है। ये नॉर्थ हो गया जिधर मंदिर है, जहाँ हम खड़े हैं ये साउथ, राइट साइड की तरफ ईस्ट और लेफ्ट साइड की तरफ वेस्ट। यहाँ से जूम करके मैं मंदिर का नज़ारा दिखाऊं आप लोगों को। बहुत खूबसूरत, बहुत सारे लोग अनजान हैं इस प्लेस के बारे में, तो जानें और समय मिले तो यहाँ ज़रूर जाएं।
ये देखिए पूरा का पूरा एकदम स्क्वायर शेप में ये तालाब है और इसके चारों तरफ ऊंचे ऊंचे फ्लैट बने हुए हैं। इस मंदिर का पूरे तरीके से ये जो बाउंड्री कराई गई ये म्युनिसिपल कॉरपोरेशन कोलकाता के द्वारा, ताकि इस मंदिर परिसर में किसी प्रकार का अतिक्रमण न हो सके और मंदिर तालाब सुरक्षित रहे, क्योंकि ये हेरिटेज है, एक धरोहर है हमारे, हम लोगों के पुरखों की। ये देखिए, ये वेस्ट का घाट, ये वेस्ट ईस्ट हो गया, साउथ हो गया और ये वेस्ट हो गया। सामने जो दिख रहा है वो नॉर्थ का घाट है। बहुत ही रमणीय जगह, शांत। राजबाड़ी भी मैं ले चलूँगा आप लोगों को और राजबाड़ी भी दिखाऊंगा कि क्या उस समय जो आज बचा हुआ है उसकी क्या स्थिति है। और राजबाड़ी के अंदर भी एक माँ दुर्गा का टेम्पल है, उसको भी मैं दिखाऊंगा, अष्ट धातु की माँ दुर्गा की मंदिर। और आज भी वहाँ पर पूजा पाठ होता है। ये जय नारायण घोषाल के जो ख़ानदान के लोग हैं वे लोग आज भी हैं और उस मंदिर में पूजा पाठ होती होता है। ये मैं दिखाऊंगा आप लोगों को। पहले इसको कवर किया जाए। ये मैं मेन मंदिर में घुसा, कृष्ण चंदेश्वर मंदिर में, और मैं उस चीज़ को दिखाऊंगा जो एशिया की सबसे बड़ी, सबसे बड़ा शिवलिंग कहा जाता है। इसकी ऊंचाई लगभग आठ फीट है, ये देख सकते हैं आप। इसकी पूजा करने के लिए यहाँ पर बगल में एक फाउंडेशन जैसा बनाया हुआ है, यहाँ पर चढ़ के इसकी पूजा होती है। ये देखिए इतना विशाल शिवलिंग, देखिए कितना बड़ा शिवलिंग।
सारे पूजा पाठ की सामग्री की जितनी भी चीज़ें हैं यहाँ पर रखी हुई हैं और नियमित रूप से दोनों मंदिरों में पूजा होती है। आज भी ढाई सौ वर्ष पुराना ये मंदिर। यहाँ बाहर श्रद्धालु देखिए, अंदर इस शिवलिंग को, शिवलिंग के दर्शन के लिए भी दर्शनार्थी जो भी श्रद्धालु हैं वो प्रवेश कर रहे हैं। बाहर की तरफ मैं निकल गया। यह स्थानीय महिलाएं यहाँ बैठ कर के अपने समय आ, को बिताती हैं और ये चूँकि खुला स्थान है और अच्छा इन्वायरमेंट है, इसलिए यहाँ पर लोग आकर के शाम के समय बैठना पसंद करते हैं। चलते हैं हम एक तरह एक बार फिर नंदी बाबा के तरफ। ये एक बार और दिखा दूं आप लोगों को, ये भजन मंडली, कीर्तन मंडली बैठी हुई, भजन कीर्तन करते हुए लोग, इसमें महिलाएं भी हैं, पुरुष भी हैं। ये दोनों तरफ प्रभु श्री राम की, प्रभु श्री राम का फोटो। ये देखिए, टीका लगाने के लिए मुझे भी आए, मैं भी टीका लगाया। और ये नंदी बाबा, विशाल नंदी बाबा भी हैं, ये भी छोटे नहीं हैं, जो कि भगवान शिव के वाहन माने जाते हैं। हमारे धर्म ग्रंथों में नंदी बाबा का जिक्र जरूर आता है। जहाँ शिव का जिक्र आएगा वहाँ नंदी बाबा का जिक्र जरूर आए। चलिए और नज़दीक से मैं नंदी बाबा को दिखाता हूँ। पूरे तरीके से स्टोन के बने हुए ये नंदी बाबा, विशाल मूर्ति, चारों तरफ से कवर करूँ इन्हें। बच्चे खेल कूद करते हुए, मस्ती करते हुए, अच्छा प्रांगण, साफ सुथरा। ये रहा राजबाड़ी का प्रवेश द्वार।
ये पहले यहाँ से प्रवेश द्वार था, आज ये टूटे फूटे अवस्था में है। और ये जो सामने दिख रहा है ये है राजबाड़ी। कुछ इसमें लोग हिस्सेदारी पट्टीदारी में आ, कुछ इसको अलग अलग करके अलग उसको मॉडिफाई करके रह रहे हैं। और यहाँ से ये दिख रहे हैं भू कैलाश का शिव मंदिर। और ये जो सामने मैदान दिख रहा है, मैं प्रवेश कर रहा हूँ राजबाड़ी के दुर्गा मंदिर में। ये राजबाड़ी का दुर्गा मंदिर, ये लगभग मैंने दो से तीन बार बताया, ढाई सौ वर्ष पुराना ये प्रांगण, जहाँ पर जयनारायण घोषाल जो राजा थे वे पूजा करते थे, उनके परिवार के लोग पूजा करते थे। ये उनका पर्सनल मंदिर था। और मंदिर के चारों कोने पर चार भगवान हैं, मैं सबको दिखाऊंगा। यहाँ पर एक भगवान, ये देखिए, और सारे जगह पूजा पाठ होती है, आज भी होती है, नियमित रूप से होती है। ये मंदिर से बाहर जाने का रास्ता राजबाड़ी में ही ये मंदिर है। ये एक मैं मंदिर में अंदर ले चलूं, माँ दुर्गा का अष्टधातु की मूर्ति जिसकी पूजा आज भी होती है, नियमित रूप से होती है। देखिए कितनी प्राचीन और भव्य ये माँ दुर्गा की अष्टधातु की मूर्ति, जो जयनारायण घोषाल के परिवार के लोग यहाँ पर नियमित रूप से पूजा करते हैं, अर्चना करते हैं। ये मुख्य मंदिर, और यहाँ पर दुर्गा मंदिर के साथ साथ घोषाल राज परिवार के कुल देवी की भी कुल देवी का भी मंदिर है। और इस राजबाड़ी को सत्रह सौ बयासी में बनाया गया। आज के डेट में ये जो मंदिर है और राजबाड़ी है, यह इसमें फिल्मों की शूटिंग वगैरह भी होती है। बहुत सारे फिल्मों की शूटिंग हुई है। ये पूरे तरीके से खुला रहता है सारे दिन। आप जब भी आएँ आप इस मंदिर में प्रवेश कर सकते हैं। ये मंदिर का पूरा प्रांगण, यहाँ चारों कोने पर चार भगवान, इनका छोटा मंदिर, ये माँ काली का ये मंदिर और इसमें उनकी प्रतिमा। माँ काली नहीं है, ये कोई दूसरी है, सॉरी माँ काली नहीं है। ये छोटी छोटी तोपें यहाँ पर रखी हुई। ये एक मंच जैसा बना हुआ है, पता नहीं ये क्यों बनाया गया इसे, सभा वगैरह करने के लिए या कीर्तन भजन में प्रवचन वगैरह कहने के लिए ज़रूर ये मंच प्रयोग में लाया जाता होगा, ऐसा मेरा अनुमान है। ये एक दूसरी तोप जो यहाँ पर रखी हुई है, ये पूरे तरीके से मेटल की है। ये एक मंदिर, छोटा मंदिर, इसमें एक भगवान, हो सकता हो कि घोषाल राज परिवार के कुल देवी देवता हों ये लोग। और मैं दिखाऊं आप लोगों को नाच घर, जिसे आज नाच घर के रूप में जाना जाता है, उसका सिर्फ अवशेष रह गया है। ऊपर की छत तो पूरे तरीके से नष्ट है, सिर्फ पिलर दिख रहे हैं और ये बड़ा सा प्रांगण दिख रहा है। लेकिन आज भी इस क्षतिग्रस्त मकान में भी लोग रहते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं कपड़े वगैरह टांगे हुए हैं और यहाँ पर लोग रहते हैं। ये इस बात, ये एक अच्छी बात है कि इतना पुरानी बिल्डिंग होने के बावजूद भी, ढाई सौ वर्ष पुरानी बिल्डिंग होने के बावजूद भी आज इसमें लोग रह रहे हैं और जितना भी हो सके अपने से वो लोग देख रेख कर रहे हैं। ये देखिए भगवान शिव का यहाँ पर एक और शिवलिंग, ये राजबाड़ी के अंदर का मंदिर है। वाकई पुरानी चीज़ें उस समय की आज भी धरोहर के रूप में हैं, जो हमारे पुरखों के आदर्श हैं, मूल्य हैं, उनको हम लोगों को सजो के रखना है। इसमें बहुत सारी चीज़ें छुपी हुई हैं जो आने वाली पीढ़ी को पता नहीं है और उन्हें बताना है। राजबाड़ी के अंदर इतना सुंदर और इतना स्पेशियस ये मंदिर बहुत कम देखने को मिलता है और आज भी इसकी डेंटिंग पेंटिंग से पता चल रहा है कि इसका रख रखाव हो रहा है। ये पुराना घंटा, ये मानो 200-250 साल पुराना घंटा, लेकिन इसमें अंदर जो बजाने वाला होता है वो नहीं है। मैं राजबाड़ी से बाहर की तरफ निकल रहा हूँ।
ये यहाँ पर लिखा हुआ है जूता लेकर अंदर जाना मना है। ये प्रवेश द्वार, मैं बाहर की तरफ निकल गया। यहाँ से आप लोगों को दिखाऊं ये मंदिर का प्रवेश द्वार। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।